Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो upsc और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे मेरा टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, वहां से आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, या फिर उस तरीके से लिंक नहीं मिलता है तो डायरेक्टली आप लोग इंस्टाग्राम पर जाकर DeepakYadavEducation टाइप करोगे तो आपके सामने मेरा प्रोफाइल ओपन होगा, वहाँ पे कनेक्ट होकर आप मुझसे अपनी सारी क्वेरीज को पूछ सकते हो। देन डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जैसा मैं डेली बेसिस पर बोलता हूँ, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको दबा देना। आज भी हमारा टारगेट टू के प्लस लाइक्स का रहने वाला है। तो यह है हमारा आज का सबसे पहला और एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल। और जैसे मैं आप लोगों से हमेशा बोलता हूँ, पहले तो आप लोग कोशिश ये करना वीडियो के साथ ही साथ में आप लोग सारे नोट्स को प्रिपेयर कर लो, अदरवाइज़ उतना टाइम नहीं मिलता है। तो एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना, पीडीएफ को हमेशा डाउनलोड कर लिया करो। लेक्चर को जैसे ही आप लोगों ने सुन लिया इस पीडीएफ को तुरंत रिवाइज़ करो, और उसी के साथ में आपको संडे जो है वो पूरी तरह से आपको देना है अपने रिविजन के लिए, क्योंकि आपको नोट्स बनाने का टाइम नहीं मिल रहा है तो रिविजन ही आपको यहाँ पर सक्सेस की तरफ बढ़ा सकता है। तो पीडीएफ को रिवाइज़ करना है लेक्चर के ख़त्म होने के बाद में, और साथ ही साथ में हर संडे के अंदर आपको पूरे सप्ताह का रिविजन करना है, तो जाकर आप लोग यहाँ पर नोट्स की रिक्वायरमेंट को एक तरीके से स्किप कर सकते हो। जैसे कि ये आर्टिकल है आज का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पिछले कुछ दिनों में लगातार इसको कवर किया जा रहा है। अभी रिसेंटली आसियान और इंडिया के बीच में 24वीं मीटिंग हुई है, तो इसमें हम लोग जानेंगे कि इस मीटिंग का इंपॉर्टेंस क्या रहा, प्लस आसियान देश भारत के लिए किस प्रकार से एक रेलिवेंसी रखते हैं। इस आर्टिकल को द हिंदू ने कवर किया था, तो एक बिल्कुल एक ऑथेंटिक आर्टिकल देखने को मिलेगा। जीएस पेपर 2 से आप लोग इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। जैसा आप लोग देख पाओगे ये सारे टॉपिक्स आपको हमारे सिलेबस के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो इशू क्या है, तो रिसेंटली 24वां ASEAN India senior official meeting हुआ है। तो यहाँ पर सारे सीनियर ऑफिशियल्स थे जिनके बीच में ये मीटिंग की गई, और इस मीटिंग को होस्ट किया गया है दिल्ली के अंदर में। और एक और चीज़ हुई है, रिसेंटली इंडिया और आसियान देशों ने मिलकर अपनी थर्टीएथ एनिवर्सरी का सेलिब्रेशन भी किया है, यानी भारत और आसियान कंट्रीज़ के रिलेशन को 30 साल हो चुके हैं, तो इस वजह से भी ये चर्चा में है। और उससे पहले भी चर्चा में था, क्योंकि रिसेंटली क्या होता है, second ASEAN digital minister meeting होती है इंडिया के साथ में। तो कई सारे कारण हैं जिसकी वजह से आपसे क्वेश्चन बन सकता है और डायरेक्टली पूछा जा सकता है इंडिया और आसियान कंट्रीज़ के रिलेशंस के बारे में। तो एक एक करके चर्चा करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आसियान कंट्रीज़ भारत के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, लेकिन बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहली चीज़ हम लोग जानेंगे ये आसियान आखिरकार है क्या। इसकी फुल फॉर्म है association of South East Asian nation. ये एक रीजनल ग्रुप आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर टोटल 10 देश हैं और इन 10 देशों का मेजर फोकस है कि अपने यहाँ पर इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और सिक्योरिटी कोऑपरेशन को लेकर चलना, यानी इन तीन सेक्टर के अंदर ये कंट्रीज मिलकर काम करना चाहती हैं। आगे मैं इसको डिटेल से डिफाइन करूंगा। इस बॉडी को एस्टेब्लिश किया गया था अगस्त 1967 में बैंकॉक के अंदर। ध्यान रखना, ऐसे क्वेश्चन भी बनते हैं, जैसा ब्रिक्स को लेकर एक क्वेश्चन बना था। अब आसियान कंट्रीज़ के फाउंडिंग फादर कौन-कौन है, मतलब इस ग्रुप को सबसे पहली बार कौन-कौन से देशों ने मिलकर बनाया, तो उसमें आता है इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड। और मैंने आपको बताया टोटल अभी के टाइम पर इसमें 10 देश हैं। 10 देश कौन-कौन से हैं, तो Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam. तो आप कहोगे क्या सर हमें याद रखना है? बिल्कुल याद रखना है। क्वेश्चन बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है। तो कैसे याद रखें इन 10 देशों के नाम? तो उसके लिए यहाँ पर आप लोग एक शॉर्ट ट्रिक अपना सकते हो। जैसा काफ़ी ज़्यादा फेमस शॉर्ट ट्रिक है ये आसियान कंट्रीज़ के लिए, वो है TV clip of MBBS. T stands करता है थाईलैंड के लिए, देन वी से Vietnam, C Cambodia, L Laos, I Indonesia, P Philippines, M Malaysia, B Burma यानी म्यांमार और बी ब्रुनाई और साथ ही साथ एस सिंगापुर। तो इस तरीके से आप लोग ध्यान रख सकते हो। जितनी भी कंट्रीज़ मैंने आपको बताई हैं वो सारी कंट्रीज़ की लोकेशन आपको ये देखने को मिल जाएंगी। अब आप कहोगे यहाँ पे ही ये सारी कंट्रीज़ एक साथ क्यों स्थित है, या फिर आप कह सकते हो कि इसी चक्कर में इस ग्रुप का नाम साउथ ईस्ट एशियन नेशन रखा गया है, यानी साउथ ईस्ट कंट्रीज़ का एक एसोसिएशन, इनका एक संगठन। क्योंकि जब आप लोग मैप को डिवाइड करते हो तो ध्यान रखना, आप लोग हमेशा ज्योग्राफी में कैसे देखते हो, ये ऊपर हो गया नॉर्थ साइड, नीचे हो गया साउथ, इधर हो गया यहाँ पर ईस्ट और इधर हो गया वेस्ट। अब इसको भी अगर हमें डिवाइड करना हो तो इसको हम लोग ऐसे डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ पर हो कौन सा हो गया, साउथ ईस्ट हो गया, ये साउथ वेस्ट हो गया। ये मैंने आपको कल के द हिंदू के वीडियो में भी समझाया था साउथ वेस्ट मानसून के बारे में जब मैंने आपको पढ़ाया था तो। तो यहाँ पर ये साउथ वेस्ट वाला हो गया और ये वाला साउथ ईस्ट वाला रीजन हो गया। तो बेसिकली यहाँ पर ये सारी कंट्रीज एक साथ हैं, इसी वजह से यहाँ पर association of South East Asian के नाम से हम लोग जानते हैं इस पर्टिकुलर ग्रुप को। तो टोटल यहाँ पे ये सारे मेंबर्स देखने को मिलेंगे, सारे देश आपस में ही यहाँ पर आपको इन लोकेटेड देखने को मिल जाते हैं। अब क्वेश्चन यह है कि ये 10 के 10 देश यहाँ पर एक ग्रुप को चला रहे हैं, तो इसकी चेयरमैनशिप कौन संभालता है? देखो चेयरमैनशिप हर साल रोटेट होती है, जैसे आज यहाँ पे ब्रुनई चेयरमैनशिप कर रहा है, फिर उसके बाद कंबोडिया, देन इंडोनेशिया, तो यहाँ पर ऐसा रोटेशन चलता रहता है।
आसियान कंट्रीज़ इंपॉर्टेंट है दुनिया भर के लिए, क्योंकि हम लोग जब दुनिया भर की पॉपुलेशन देखते हैं तो उसमें से 650 मिलियन लोगों की जो पॉपुलेशन का कंट्रीब्यूशन है वो आसियान कंट्रीज़ से आता है। साथ ही साथ दुनिया भर की जीडीपी के अंदर 2.8 ट्रिलियन डॉलर्स की जीडीपी आपको आसियान कंट्रीज़ की देखने को मिल जाती है। और इंडिया के साथ में आसियान देश चौथा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। ध्यान रखना, हम लोग बहुत सारा व्यापार करते हैं, यानी इंडिया इन 10 देशों के साथ में बहुत सारा व्यापार करता है, इन देशों को भी फ़ायदा होता है और इंडिया को भी बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। तो ये तो हो गई हमारी बेसिक सी बात आसियान के बारे में। अब बात करते हैं कि इस पर्टिकुलर मीटिंग के अंदर क्या-क्या डिस्कशन हुआ, इसकी हाईलाइट्स क्या-क्या हैं। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे बात करता है कि जितने भी हमारे ऑफिशियल मिनिस्टर्स हमने देखे थे जो कि आसियान और इंडिया के बीच में थे, इनके बीच में जब ये मीटिंग हुई है तो इनका फोकस रहा है कि हम लोग तीन चीज़ों के ऊपर काम करें, पॉलिटिकल सिक्योरिटी, इकोनॉमिक और सोशल कल्चरल के ऊपर काम किया जाए। इन तीन सेक्टर्स के ऊपर इन कंट्रीज़ ने कोऑपरेट करने के ऊपर फोकस किया है। साथ ही साथ फोकस यहाँ पर यह किया गया है कि देखो चाइना को भी हम लोग टैकल करेंगे, वो आगे की कहानी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ इन सभी कंट्रीज़ ने मिलकर, यानी एक तरफ इंडिया था, एक तरफ आसियान देश थे, अपने इन्होंने पॉइंट ऑफ व्यूज़ को एक्सचेंज किया। किस चीज़ को लेकर? कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को लेकर, पोस्ट पेंडेमिक रिकवरी को लेकर कि कैसे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को टैकल किया जा सकता है, और साथ ही साथ पेंडेमिक के बाद यानी कोरोना के बाद में जो हालात हुए हैं उनसे कैसे रिकवरी की जा सकती है, उसको लेकर भी चर्चा हुई है इस मीटिंग के अंदर में। फिर साथ ही साथ यहाँ पर इंडिया का एक फोकस रहा इस मीटिंग के दौरान, वो है इंडो पैसिफिक के ऊपर। अब इंडो पैसिफिक ये वाला रीजन है जहाँ पे इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन को मिलाकर हम लोग इंडो पैसिफिक रीजन बोलते हैं। अब यहीं पर साउथ ईस्ट वाला जो है वो रीजन ये देखने को मिलेगा, यहीं पर सारी की सारी आसियान देश देखने को मिलते हैं। तो भारत का फोकस यह है कि हम आसियान कंट्रीज़ के साथ में इस इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर भी एक सिक्योरिटी को प्रमोट कर सकें, इस वाले पर्टिकुलर एरिया में कोऑपरेट कर सकें। ऐसा क्यों? क्योंकि चाइना की बहुत सारी इलीगल एक्टिविटीज़ इस वाले क्षेत्र में और इस वाले क्षेत्र में देखने को मिलती हैं, तो उन इलीगल एक्टिविटीज़ को हम लोग काउंटर कर सकते हैं आसियान कंट्रीज़ के साथ में मिलकर। ये भी डिस्कशन यहाँ पर किया गया। और साथ ही साथ आसियान कंट्रीज़ ने जो इंडिया का सपोर्ट है आसियान के प्रति, उस चीज़ को अप्रिशिएट भी किया है, क्योंकि आसियान कंट्रीज़ जानते हैं कि बिल्कुल यहाँ पे भारत का एक बहुत अच्छा सपोर्ट मिलता है इन कंट्रीज़ को व्यापार के मामले में और भी वेरियस चीज़ों के मामले में। रिसेंटली कोविड नाइन्टीन के टाइम पर इन कंट्रीज़ को काफ़ी सपोर्ट किया है। वियतनाम के साथ में भी रिलेशंस चर्चा में थे, म्यांमार के साथ में चर्चा में थे, फिलीपींस के साथ में चर्चा में थे, सिंगापुर के साथ में चर्चा में थे, इंडोनेशिया के साथ में चर्चा में थे। ये सारी कंट्रीज़ वो हैं जिनके साथ में भी रिसेंटली रिलेशन चर्चा में थे, थाईलैंड के चर्चा में थे। और इन कंट्रीज़ के साथ में रिलेशंस ऑलरेडी बहुत अच्छे हैं। जैसे वियतनाम का एग्जाम्पल ले सकते हो, कुछ दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया है वियतनाम इंडिया के रिलेशंस पढ़ाए हैं, फिलीपींस इंडिया के रिलेशंस मैंने आपको पढ़ाया हुआ है।
आगे आते हैं। अब यहाँ पे मेंशन किया गया कि देखो अब पूरा का पूरा आसियान जो है, यानी कि पूरे के पूरे जो दस देश हैं और इंडिया है, इनके बीच में करंट टाइम पे रिलेशंस कहाँ पर स्टैंड करते हैं। तो आपको पता है ये टेन नेशंस ग्रुपिंग है और यहाँ पे बोला यह जाता है कि India basically in ASEAN countries के साथ में एक ट्रेडिंग पार्टनर है। हमने फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन कर रखा है इन देशों के साथ में और इंडिया के साथ में यूएस, चाइना, जापान, ऑस्ट्रेलिया ये भी यहाँ पर इन कंट्रीज़ के साथ में व्यापार को लेकर एक अग्रीमेंट साइन कर चुके हैं। अगर हम लोग देखें इंडिया और आसियान के बीच में जो रिलेशन है वो स्टार्ट हुए थे 1992 में, तब से लगातार यहाँ पे एस्टेब्लिश होते चले गए, बढ़ते चले गए और अभी 2022 में हमने थर्टीएथ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया कि 30 साल हो चुके हैं दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस को बरकरार चलते हुए। उसके बाद इंडिया आसियान कंट्रीज़ की जब रिलेशंस के बारे में चर्चा की जाती है तो यहाँ पे हम देख पाते हैं trade, people to people ties बहुत अच्छी तरीके से इम्प्रूव हुए हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आसियान और इंडियन कंट्री का फोकस यहाँ पर यह है कि हम लोग चाइना के राइस को टैकल कर सकें, चाइना के राइस को बैलेंस कर सकें। मैंने आपको बताया कि चाइना बहुत ज़्यादा एग्रेसिवनेस दिखाता है, चाइना की इलीगल एक्टिविटीज़ इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर इंक्रीज होती हैं, तो उसको बैलेंस करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए करंट टाइम पर इंडिया और साथ ही साथ आसियान कंट्रीज प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं। ठीक है ना। I hope आप लोग को यहाँ पे प्रॉपरली क्लैरिटी मिल रही है सारी चीज़ों के रिगार्डिंग। अब इन कंट्रीज़ के कोऑपरेशन के बारे में जब हम चर्चा करते हैं तो अलग-अलग सेक्टर आते हैं। जैसे पहला एस्पेक्ट आता है इकोनॉमिक कोऑपरेशन। तो मैंने आपको बताया आसियान इंडिया का चौथा लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है। भारत ने already free trade agreement sign कर रखा है आसियान के साथ में 2009 में, और इंडिया बेसिकली यहाँ पर एक कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट के साथ में भी है, जहाँ पर मेजर फोकस हमारा यह है कि इंडिया और आसियान देशों के बीच में जो व्यापार है वो फ्रीली चल सके, यानी जो पहले एक्स्ट्रा ड्यूटीज़, चार्जेस वगैरह लगाए जा रहे थे उनको माफ़ किया जा सके और यहाँ पे व्यापार स्मूथली बढ़ सके। तो इस चीज़ के मामले में दोनों कंट्रीज़ का कोऑपरेशन रहता है। दूसरा कोऑपरेशन रहता है पॉलिटिकल कोऑपरेशन। जब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो आसियान इंडिया सेंटर को एस्टेब्लिश किया गया था ताकि ये आसियान कंट्रीज़ और भारत साथ में मिलकर रिसर्च के ऊपर काम कर सकें। उसके बाद में फाइनेंशियल असिस्टेंस की बात आती है तो इंडिया ने ऑलरेडी बहुत सारा पैसा या फिर फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करवा रखा है आसियान नेशंस को, और अब तो यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग तरीके आ चुके हैं, बहुत सारे मैकेनिज्म लगा ला रखे हैं हम लोग। कैसे कैसे, तो आसियान इंडिया कॉरपोरेशन फंड बनाया गया, ASEAN India science and technology development fund बनाया गया, आसियान इंडिया ग्रीन फंड बनाया गया, जहां पर इंडिया जो है इन सभी फंड में बहुत सारा कंट्रीब्यूशन देता है, बहुत सारा पैसा प्रोवाइड करवाता है, ताकि यहाँ पे हम लोग अब इन कंट्रीज़ के साथ में रिलेशंस को आगे और भी एस्टेब्लिश करते हुए चलें।
फिर उसके बाद में कनेक्टिविटी को लेकर चर्चा आती है, तो कनेक्टिविटी के मामले में देखोगे तो इंडिया धीरे धीरे कनेक्टिविटी बढ़ा रहा है। जैसे एक हमारा प्रोजेक्ट है India Myanmar Thailand trilateral highway. ये जो ट्राइलेटरल हाईवे है आप देख पाओगे इंडिया से निकलता है और उसके बाद म्यांमार से होता हुआ थाईलैंड तक जाता है। तो तीन कंट्रीज़ के बीच में यहाँ पर ये हाईवे है, इसी वजह से इसको हम लोग ट्राइलेटरल हाईवे के नाम से जानते हैं। साथ ही साथ इंडिया लगातार ट्राई कर रहा है कि हम लोग एक ट्रांसपोर्टेशन एग्रीमेंट कर सकें इन आसियान कंट्रीज़ के साथ में, जिसके माध्यम से हम लोग पहले तो एक तरीके से ट्रेन भी चला सके वियतनाम तक, ठीक है। उसके साथ साथ हम लोग यहाँ पर आप कह सकते हो कि जब कनेक्टिविटी बढ़ेगी तो इससे यहाँ पर काफ़ी जो व्यापार है वो और भी ज़्यादा इंक्रीज होता हुआ चलेगा। फिर उसके बाद में यहाँ पर एक और कोऑपरेशन है, वो है सोशो कल्चरल कोऑपरेशन। यहाँ पे मेजर फोकस है दोनों कंट्रीज़ का कि लोगों के बीच में, यानी कि देखो कंट्रीज़ की सरकार के बीच में टाइज तो हैं ही, लेकिन अब फोकस यहाँ पर यह है कि इन कंट्रीज़ के पीपल टू पीपल की जो कनेक्टिविटी है उसको बढ़ा सके, यानी कि लोगों का इंटरेक्शन हमारा बढ़ सके। और इसके लिए क्या कर सकते हैं, इसके लिए ऑलरेडी यहाँ पर आसियान स्टूडेंट्स को हम लोग उनके लिए अलग अलग प्रोग्राम लेकर आ चुके हैं, स्पेशल ट्रेनिंग कोर्स प्रोवाइड करवा रहे हैं आसियान डिप्लोमेट्स को, ठीक है। पार्लियामेंटेरियंस का एक्सचेंजमेंट हो रहा है, बहुत सारे कोर्सेज आसियान स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करवाया जा रहा है। इससे क्या हो रहा है, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट भी बढ़ रहे हैं, ये भी एक बेनिफिट देखने को मिलेगा। फिर डिफेंस कोऑपरेशन के बारे में जब चर्चा करते हैं तो इंडिया और आसियान देशों के बीच में यहाँ पे नेवी और मिलिट्री दोनों ही यहाँ पे अभ्यास कंडक्ट किए जाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। वियतनाम यहाँ पे बहुत लंबे समय से एक क्लोज फ्रेंड रहा है हमारा, उसके बाद सिंगापुर भी यहाँ पर इक्वली इंपॉर्टेंट पार्टनर रहा है, वो भी यहाँ पे बातें बताई गई हैं। देन उसके बाद में अब क्वेश्चन आता है कि आसियान का इंपॉर्टेंस भारत के लिए क्या देखने को मिलता है। देखो इंडिया को बिल्कुल बेशक ज़रूरत है इन आसियान कंट्रीज़ के साथ में अपने रिलेशनशिप को एस्टेब्लिश करके रखना, क्योंकि यहाँ पे ये जो आसियान कंट्री है ये कहीं ना कहीं आप देख पाओगे पूरे के पूरे इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर एक सेंट्रल हिस्से के अंदर आती हैं, यानी इधर इंडियन ओशियन हुआ, इधर पैसिफिक ओशियन हुआ, बीच में आपको ये आसियान कंट्रीज देखने को मिल जाती हैं। तो इंडो पैसिफिक रीजन के बीच का हिस्सा है, यहाँ से हमारी कनेक्टिविटी बनी रहेगी तो यहाँ से हम लोग कनेक्ट हो पाएंगे और यहाँ से भी कनेक्ट तो ऑलरेडी हैं ही। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो हमारा नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, इस नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से हम लोग अपने इस पूरी दुनिया को कनेक्ट कर पाएंगे, ठीक है ना। कनेक्टिविटी के मामले में चर्चा होती है तो यहाँ पे हमेशा नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया के बारे में चर्चा होती है। देखो यहाँ पे क्या होगा, जब आसियान कंट्री के साथ में रिलेशन रहेंगे, हम लोग ज़्यादातर कनेक्टिविटी किधर से बनाएंगे, ऑब्वियस सी बात है यहाँ से कनेक्टिविटी बनाना थोड़ा सा टफ पड़ेगा, लेकिन ये हमारा नॉर्थ ईस्टर्न हिस्सा है, यहाँ से हम लोग आराम से इन साउथ एशियन कंट्रीज के साथ में कनेक्टिविटी को बना सकते हैं। और जब ये काम होगा तो इससे इस वाले पर्टिकुलर एरिया के अंदर, यानी कि भारत के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के अंदर भी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा, तो इंडिया को यहाँ पर भी बहुत सारे फ़ायदे मिलने वाले हैं। और एट द लास्ट मैंने आपको मेंशन किया ही है कि चाइना का जो प्रेजेंस है उसको टैकल कर सकेंगे, यानी कि इस पूरे क्षेत्र में चाइना के प्रेजेंस को यहाँ पर बैलेंस किया जाएगा।
अब 2016 में यूपीएससी ने एक क्वेश्चन पूछा था किस चीज़ को लेकर, आरसीईपी को लेकर। या आरसीईपी का मतलब है रीजनल कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। ये जो टर्म है ये अक्सर न्यूज़ में देखने को मिलती है। ये आपको बताना है कि कौन से ग्रुप से संबंधित है, जी ट्वेंटी, आसियान, एससीओ या फिर सार्क। तो इसका करेक्ट आंसर आपको बी देखने को मिल जाएगा, आसियान देशों से ये संबंधित है, ठीक है ना। आई होप आप लोग को यहाँ पे इस चीज़ के रिगार्डिंग क्लैरिटी मिल चुकी है। अगले आर्टिकल पर आते हैं, जो अगला इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। जब आप लोग इसको देखोगे तो आपने थंबनेल देखा होगा, वो थंबनेल के बेसिस पर यही वाला आर्टिकल है। तो माउंट अन्नपूर्णा के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है स्कालजैंग रिगजिन। यहाँ पर सैल्यूट है इन व्यक्ति को। ये पहले इंडियन माउंटेनियर बने हैं जिन्होंने माउंट अन्नपूर्णा की चढ़ाई करी है, पीक तक पहुँचे हैं बिना सप्लीमेंटल ऑक्सीजन के। क्योंकि जब आप ऊपर जाते रहते हो तो ऑक्सीजन की कमी पड़ती है, इसके लिए आपको ऑक्सीजन एज अ सप्लीमेंट चाहिए होता है चढ़ाई करने के लिए। तो बेसिकली यहाँ पर बिना ऑक्सीजन के सप्लीमेंटेशन से ही यहाँ पर ये चढ़ चुके हैं पूरा का पूरा माउंट अन्नपूर्णा को। तो इसी वजह से यहाँ पर ये काफ़ी चर्चा में है, इनकी काफ़ी यहाँ पे चर्चा हो रही है। तो पहले मैं आपको माउंट अन्नपूर्णा के बारे में कुछ चीज़ें बताता हूँ। जब माउंट अन्नपूर्णा के आसपास के आप लोग बड़े सारे पहाड़ देखते हो तो जैसे कि यहाँ पर नीलगिरी देखने को मिलेगा, इसकी हाइट 7061 मीटर है। देन उसके बाद टिंको देखने को मिलेगा, उसके बाद यहाँ पर गंगापूर्णा देखने को मिलेगा, Annapurna third, Annapurna second, Annapurna fourth, उसके बाद इसी प्रकार से बहुत सारे यहाँ पे आपको एवरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे अन्नपूर्णा वन के बारे में चर्चा की जा रही है। इसकी जो हाइट है, क्योंकि इस वाले पहाड़ की चढ़ाई करी है, इसकी जो हाइट है वो लगभग 8901 मीटर्स आपको देखने को मिल जाती है, 8091 मीटर्स। तो यहाँ पे मेंशन किया गया कि देखो अपने आप में 8000 मीटर्स वाला अन्नपूर्णा एक मोस्ट डिफ़िकल्ट हाईएस्ट पीक है दुनिया का। यहाँ पे चढ़ना इतना आसान नहीं है। और अन्नपूर्णा को हम लोग जानते हैं किलर माउंटेन के नाम से। किलर माउंटेन क्यों बोलते हैं? क्योंकि बहुत सारे मेजोरिटी ऑफ लोग जो भी गए हैं वो अपनी जर्नी को सक्सेसफुल नहीं कर पाए, बीच में ही उन्होंने दम तोड़ दिया। यहाँ पे फैटेलिटी रेट यानी लोगों की मौत ज़्यादा हुई है। तो यहाँ पे किलर माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है, क्वेश्चन बन सकता है किलर माउंटेन तो माउंट अन्नपूर्णा है, ध्यान रखना। बाकी यहाँ पर मेंशन किया गया अपने आप में देखो एक बहुत बड़ा अचीवमेंट ये देखने को मिलता है। माउंट अन्नपूर्णा की जब लोकेशन की हम लोग देखते हैं तो बेसिकली जो गंडकी प्रोविंस है वहाँ पर देखने को मिलेगा, खासकर जो नेपाल का नदन सेंट्रल वाला हिस्सा है वहाँ पर आपको ये पूरा का पूरा पहाड़ देखने को मिल जाता है। और पूरे दुनिया के अंदर में ये 10वें नंबर पर आने वाला सबसे ऊंचा पहाड़ देखने को मिलता है, ध्यान रखना इसके बारे में। बाकी माउंट एवरेस्ट टॉप पर है तो माउंट एवरेस्ट की हाइट कितनी है नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग उस हाइट को टाइप कर सकते हो, ठीक है ना। चलो आगे आते हैं उसके बाद अपने नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो एक छोटा सा आर्टिकल था, मैंने सोचा आपको पता होना चाहिए।
अगला आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, GS paper two international relations आप लोग रिलेट कर सकते हो। यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं I two U two initiative. I two U two क्या है, बहुत सिंपल से शब्दों में आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो, Indian Express ने इस आर्टिकल को कवर किया है। आपको पता होगा क्वाड ग्रुप के बारे में कितनी बार आपको पढ़ा रखा है। क्वाड ग्रुप के अंदर आपको चार कंट्रीज देखने को मिलती हैं। कौन कौन सी हैं? एक तो इंडिया खुद है, then US हो गया, देन ऑस्ट्रेलिया हो गया, देन जापान हो गया। तो यहाँ पे क्वाड का मतलब क्या होता है? क्वाड का मतलब एक ऐसा शेप जिसके चार कोने हों, इसको हम लोग क्वाड बोलते हैं। तो इस क्वाड के अंदर भी आपको चार कंट्रीज देखने को मिल जाती हैं। ये तो आपको नाम रटे हुए हैं। लेकिन जो ये आई टू ई टू है, इसको आप लोग कह सकते हो ये एक सेकेंड क्वाड है। अब सेकेंड क्वाड कैसे है? क्योंकि इसके अंदर भी चार देश हैं। आई टू का मतलब आई से एक तो एक आई हो गया इंडिया के लिए, एक आई हो गया इसराइल के लिए। अब दो यू किस लिए हैं? तो एक यू हो गया यूएई के लिए और एक यू हो गया यूएस के लिए। तो इन चार कंट्रीज़ का ग्रुप आपको ये देखने को मिल जाएगा। ये भी यहाँ पे क्वाड के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। तो इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर टू से रिलेट कर सकते हो। आखिरकार ये चर्चा में क्यों आया? क्योंकि पिछले साल अक्टूबर में चर्चा में था, उसके बाद एनडीए, सीडीएस जितने भी एग्जामिनेशन हुए हैं उन सभी एग्जामिनेशन में इसको लेकर क्वेश्चन आया था। तो आई टू you to जो इनिशिएटिव है इसमें ये चार देश देखने को मिलेंगे, मैंने आपको बता दिया। तो अभी होने वाला यह है कि पहला पहला इनका वर्चुअल समिट होने वाला है, यानी कि वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से पहली बार ये चारों देश बातचीत करेंगे। कब बातचीत करेंगे? जुलाई 2022 में, यानी कि अभी आने वाला जो महीना है, अभी हम जून में हैं, नेक्स्ट मंथ यहाँ पर इनकी पहली वर्चुअल समिट होने वाली है। इसी वजह से ये पर्टिकुलर ग्रुप चर्चा में है। तो इसके अंदर चार देश हैं, यूएई, इसराइल, यूएस और इंडिया। आई टू ई टू यहाँ पे आप देख पाओगे इसराइल ये है, यूएई ये है, इंडिया इधर देखने को मिल जाएगा जब चलोगे पाकिस्तान को क्रॉस करके, और यूएस आपको उधर की साइड पीछे देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। अब बात करते हैं इस इनिशिएटिव के बारे में, कैसे ये बना, इसके बारे में कुछ स्टैटिक से इन्फॉर्मेशन हो गई जो कि आपसे प्रीलिम्स में पूछी जा सकती है। जब हम लोग बैकग्राउंड की बात करते हैं तो इस ग्रुप को फॉर्म किया गया था अक्टूबर 2021 में। अब्राहम अकॉर्ड को फॉलो करते करते इस ग्रुप को बनाया गया। इस ग्रुप का मेजर फोकस ये था कि हम लोग क्या करेंगे, मैरीटाइम सिक्योरिटी के ऊपर काम करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रमोट करेंगे और ट्रांसपोर्टेशन को प्रमोट करेंगे इस पूरे रीजन में। कौन से वाले रीजन में? खासकर इस यहाँ पे आप कह सकते हो मिडिल ईस्ट वाले रीजन में, ठीक है। ये आपको देखने को मिल जाता है जहाँ पे सऊदी अरेबिया, यूएई और इसराइल वगैरह देखने को मिलते हैं। और इसी वजह से इसको हम लोग वेस्ट एशियन क्वाड भी बोलते हैं। तो यहाँ पर इसको वेस्ट एशिया आप कह सकते हो। तो ध्यान रखना, ये जो क्वाड है, एक तो आपको इंडो पैसिफिक वाला क्वाड देखने को मिलेगा जिसमें हमारे पुराने वाले मेंबर्स हैं, और ये वाला जो क्वाड है ये वेस्ट एशियन क्वाड है जहाँ पे इंडिया भी है।
इंडिया के लिए अपॉर्चुनिटी यह है कि इंडिया का प्रेजेंस पहले इस वाले एरिया में बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन अब इस वाले क्वाड ग्रुप के माध्यम से इस वाले एरिया में एक बहुत बड़ा प्रेजेंस भारत को मिल चुका है। तो I two U two initiative आपको पता चल चुका है, दो आई से इंडिया इसराइल और दो यू से यूएसए और यूएई। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट रहा है भारत के लिए भी और बाकी सारी कंट्रीज़ के लिए, क्योंकि इस वाले सेक्टर के लिए कोई भी ग्रुप नहीं बना हुआ था। तो इंडो पैसिफिक का क्वाड और वेस्ट एशियन क्वाड के बीच में क्या डिफरेंस है, I hope आप लोग यहाँ पर इसको समझ गए होंगे। अब ये आई टू you to को बनाया गया, इसका इंपॉर्टेंस क्या है? सबसे पहली चीज़ सिक्योरिटी कोऑपरेशन। चारों कंट्रीज़ का फोकस ये रहने वाला है कि उस वाले क्षेत्र में हम लोग सिक्योरिटी के मामले में कोऑपरेट कर सकें, ठीक है, क्योंकि उस वाले क्षेत्र में बहुत ज़्यादा बवाल आपको देखने को मिल जाता है। फिर उसके बाद टेक्नोलॉजिकल हब इसका दूसरा इंपॉर्टेंस है, यानी ये जो कंट्रीज़ हैं इनका मेजर फोकस है कि हम लोग टेक्नोलॉजी के मामले में कोऑपरेट करें। फिर फूड सिक्योरिटी एक और इंपॉर्टेंस है। इस इनिशिएटिव ने यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी दी है इन चारों देशों को कि आपस में फूड सिक्योरिटी के मामले के ऊपर डिस्कशन करें, साथ ही साथ और भी जो बची कुची फील्ड है वहाँ पर ये कंट्रीज़ काम कर सकें, जैसे टेक्नोलॉजी, ट्रेड, क्लाइमेट, उसके बाद कोविड नाइन्टीन से कैसे लड़ना है, इवन सिक्योरिटी हो गया, इन सब चीज़ों के लेकर यहाँ पर ये कंट्रीज़ मिलकर काम करने वाली हैं। तो आप लोगों ने ध्यान रखना है वेस्ट एशियन क्वाड क्या है, ठीक है ना। अब आते हैं, ये हम लोगों ने देख लिया कि भाई इस पूरे ग्रुप का इंपॉर्टेंस क्या है। अब बात करते हैं कि हम लोग ये जो I two U two initiative है इसका इंपॉर्टेंस स्पेसिफिकली भारत के लिए क्या है। सबसे पहली चीज़ जब आप लोग देखोगे ना तो इससे इंडिया का जो एंगेजमेंट है इसराइल के साथ में वो बढ़ेगा। अब यहाँ पे क्या है ना कि देखो अभी तक क्या हो रहा था, जब हम लोग इसराइल का इतिहास देखते हैं तो एक टाइम पे इसराइल ये था ही नहीं। 1947 के टाइम पर जब आप देखोगे तो वैसे तो बेसिकली यहाँ पर ये आज के टाइम पर तो इसराइल है, लेकिन 1947 में ये फ़लस्तीन हुआ करता था। लेकिन क्या होता है यहाँ पे धीरे धीरे जो है इसराइल वो बसता है, यहाँ के जो लोग हैं वो कब्जा कर करके इसराइल को बसाते हैं। देन आप देख पाओगे इधर पूरा का पूरा ये जो वाइट कलर का हो गया ये इसराइल हो गया, फ़लस्तीन कम हो गया सुकड़ कर, क्योंकि 1947 में एक पार्टीशन प्लान आया था। फिर 1949 से लेकर 67 के बीच में इसराइल ने और भी एरिया कब्जा लिया। ये सिर्फ और सिर्फ गाज़ा पट्टी बचा, जो आज के टाइम पर हम लोग गाज़ा स्ट्रिप के नाम से जानते हैं। इधर फ़लस्तीन बचा, लेकिन और आने वाले टाइम पर आते आते ये जो फ़लस्तीन है ये और भी ख़त्म हो गया, ये छोटे छोटे सेटलमेंट्स के अंदर टूट गया। तो इस प्रकार से आप देख पाओगे। अब इसराइल जैसे बन रहा था एरिया को कब्जा कब्जा के, तो इसराइल को एज अ कंट्री कोई भी रिकग्निशन नहीं दे रहा था, कोई भी यहाँ पर इसको देश नहीं मान रहा था। तो अब्राहम अकॉर्ड के तहत यहाँ पे क्या होता है, जो कंट्रीज़ हैं, कुछ कंट्रीज़ वो इसराइल को यहाँ पर एक देश मानना चालू करती हैं। एग्जाम्पल के तौर पर देखो, इस अब्राहम अकॉर्ड के अंदर में इजिप्ट आता है। इजिप्ट ने यहाँ पर इसराइल के साथ में 1979 में डील करी और इजिप्ट को ने यहाँ पर इसराइल को रिकग्नाइज़ किया।
फिर बिल्कुल सेम यहाँ पर जॉर्डन ने भी 1994 में जाकर एक डील साइन कर ली। फिर बहरीन ने यहाँ पर डील साइन कर ली। तो आप लोग यहाँ पर देख पाओगे तो इस प्रकार से जो कंट्रीज़ हैं वो लगातार डील साइन करती चली गई और यहाँ पे जो इसराइल है उसको एक तरीके से मान्यता देती चली गई, इन इसराइल को रिकग्निशन देती हुई चली गई। तो इंडिया के लिए भी एक बेनिफिट है क्योंकि इंडिया पहले प्रॉपर इसराइल के साथ में एंगेजमेंट नहीं कर पा रहा था, क्योंकि यूएई और अरब एमिरेट्स ये जो जितने भी यहाँ पे कंट्रीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा नाराज़ रहते थे कि इसराइल के साथ में कोई रिलेशन को डेवलप नहीं करेगा। लेकिन अब तो यूएई साथ में आ चुका है, तो यहाँ पे अब मेजर फोकस है कि यूएई साथ में आ चुका है, यूएई भी रिकग्नाइज कर चुका है। तो इससे क्या होगा, यहाँ पे बिना इन कंट्री के डर से हम लोग क्या कर सकेंगे, इसराइल के साथ में अपने रिलेशंस को और अच्छी तरीके से एस्टेब्लिश कर सकेंगे। दूसरा, हमारे मार्केट को बहुत बेनिफिट मिलेगा क्योंकि इसराइल के अंदर जो टेक्नोलॉजी है वो एक हाईएस्ट लेवल की है। तो इंडिया एक बहुत बड़ा कंज्यूमर मार्केट है, इंडिया को यहाँ से बहुत बेनिफिट मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पर हम लोग बात करेंगे, ये इंडिया की मदद करेगा एक अलायंस बनाने में, एक ग्रुप बनाने में, क्योंकि वेस्ट एशियन नेशन के अंदर हमारा कोई भी ऐसा ग्रुप नहीं है, हमारा यहाँ पे कोई भी प्रेजेंस नहीं है। तो इंडिया का एक प्रेजेंस यहाँ पे रहेगा तो इससे और ज़्यादा बेटर अपॉर्चुनिटी भारत को मिलेगी उस सेक्टर के अंदर और काम करने के लिए। ठीक है, आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगले आर्टिकल में चर्चा की जा रही है वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2022 के बारे में। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, डायरेक्टली एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे, खासकर वन डे एग्जामिनेशन में। तो द हिंदू का आर्टिकल है, इंडिया ने यहाँ पर अभी अपनी रैंक हासिल करी है थर्टी सेवेंथ रैंक इस 2022 के इंडेक्स में। जीएस पेपर थ्री से इस आर्टिकल को आप लोग रिलेट कर सकते हो। पहली चीज़ तो इशू क्या है समझते हैं। तो अभी यहाँ पर एनुअल यानी कि पूरे साल का वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स को रिलीज़ किया गया है। किसने रिलीज़ किया, ध्यान रखना, बिल्कुल याद रखना है, वो है institute for management development, IMD ने इसको रिलीज़ किया है। हर साल ये इंडेक्स आता है। तो अब की बार भारत की रैंक थर्टी सेवेंथ है। पिछले साल ये रैंक भारत की फोर्टी थ्री थी, ध्यान रखना फोर्टी थ्री से जंप होकर हम थर्टी सेवन पर आ चुके हैं, मतलब कि यहाँ पे हम लोगों ने कॉम्पिटिटिवनेस के मामले में हमारा परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर रहा है। और ये मैंने आपको जो बताया ना, आईएमडी जो है वो रिलीज़ करता है इस वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स को। तो आईएमडी बेसिकली एक स्विस फाउंडेशन है जो कि स्विट्ज़रलैंड के अंदर है। स्विट्ज़रलैंड की जब लोकेशन देखते हो तो आपको यहाँ पे स्विट्ज़रलैंड देखने को मिलेगा, और उसके बाद इधर फ्रांस है, ऊपर जर्मनी आपको देखने को मिल जाता है, नीचे आपको इसके इटली देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। तो आप लोग इसके बारे में ज़रूर ध्यान रख सकते हो। और इसके बराबर में इधर ऑस्ट्रिया है, ऑस्ट्रेलिया नहीं ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रिया दोनों अलग अलग है। बाकी स्विट्ज़रलैंड की कैपिटल क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग लिख सकते हो। तो इंडिया की रैंक यहाँ पर थर्टी सेवेंथ आती है इस वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स के अंदर। ये तो आपसे वन डे एग्जामिनेशन में डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा, लेकिन सर ये भी पूछ लिया जाएगा कि टॉप कौन कौन है इसके अंदर। तो देखो साल 2022 के इंडेक्स में टॉप परफॉर्मर 1 2 3 4 5, इस टॉप 5 के अंदर आता है डेनमार्क, स्विट्जरलैंड, सिंगापुर, स्वीडन और हांगकांग, और थर्टी सेवन पर आता है इंडिया। लेकिन जब आप कंपेयर करोगे तो 2021 है, तो 2021 में डेनमार्क तीसरे नंबर पे था, तो डेनमार्क अभी पहले नंबर पर आ चुका है।
2021 में स्विट्ज़रलैंड पहले नंबर पे था, अब ये दूसरे नंबर पर आ चुका है। 2021 में सिंगापुर पाँचवें नंबर पे था, तीसरे नंबर पर आ चुका है। भारत यहाँ पे तिरालीसवें नंबर पे था, हम लोग यहाँ पे थर्टी सेवेंथ पर आ चुके हैं। हमारा भी एक बहुत बड़ा जंप देखने को मिला है। अब क्वेश्चन यह है कि सर ये वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स है क्या? तो देखो ये जो इंडेक्स है इसको सबसे पहली बार पब्लिश किया गया था 1989 में। ये हर साल एक एनुअल रिपोर्ट लेकर आता है और बताता है कि एक कंट्री के अंदर, उस कंट्री के अंदर इकोनॉमिक परफॉर्मेंस कैसा है, गवर्नमेंट की एफिशिएंसी कितनी है, बिजनेस कितना एफिशिएंट है, प्लस इंफ्रास्ट्रक्चर, इन चार चीज़ों के ऊपर फोकस करके इस पूरे के पूरे रिपोर्ट को तैयार किया जाता है। ठीक है ना। चलो आगे आते हैं। अब बात करते हैं कि इस इंडेक्स के हाईलाइट्स क्या क्या रहे। तो टॉप परफॉर्मर ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, डेनमार्क वगैरह ये टॉप परफॉर्मर रहे। बाकी ध्यान रखना अब की बार के इंडेक्स में रशिया और यूक्रेन दोनों को ही नहीं इवैल्यूएट किया गया, दोनों को ही नहीं रखा गया था इस साल के एडिशन में, क्योंकि यहाँ पर इनको लेकर कोई भी हमारे पास प्रॉपर डेटा था नहीं, तो इसकी वजह से इन दोनों को इस इंडेक्स में नहीं रखा गया। बाकी इंडिया की परफॉर्मेंस ऑलरेडी डिस्कस कर ली है। 2022 में एक अच्छी रैंक आ चुकी है, 2021 में यहाँ पर 37 थी और 2022 में 38। ये बेसिकली इकोनॉमिक परफॉर्मेंस है। मैंने आपको बताया ना कि इंडिया की परफॉर्मेंस जो है बेसिकली मतलब जितनी भी कंट्री की परफॉर्मेंस है वो चार चीज़ों को लेकर रखी गई है, economic performance, government efficiency, business efficiency और इंफ्रास्ट्रक्चर। तो सभी में यहाँ पर इंप्रूवमेंट हुआ है, बस खाली इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर कोई भी चेंज नहीं है। नहीं तो पिछले साल के कंपैरिजन में हमने हर जगह पर रैंक जो है वो इम्प्रूव करी है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। आगे आते हैं, अब बात करते हैं इंडिया का जो परफॉर्मेंस इतना बढ़िया रहा है इसके अंदर, उसके पीछे के क्या कारण हो सकते हैं। सबसे पहला कारण, हमने अपने रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन के मामले में एक इंप्रूवमेंट किया है साल 2021 में। रेप्रोटे-, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन क्या होता है तो आपको मैं समझा देता हूँ। देखो रेट्रोस्पे-, रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन में यहाँ पे मतलब यह है कि भारत ने एक टैक्स लगाना चालू किया। मान लो कि जैसे कोई कंपनी है, कोई कंपनी 2005 से काम कर रही है सपोज, और भारत यहाँ पर एक टैक्सेशन का सिस्टम लेकर आता है 2010 में, और भारत ये बोलता है कि भैया यहाँ यहाँ पर आज से यानी 2010 से कंपनीज़ को टैक्स देना होगा। तो कंपनीज़ बोलेंगे ठीक है टैक्स दे देंगे, क्या दिक्कत है। लेकिन भारत ने बोला देखो ये एक रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन है। नाउ रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन का मतलब यह है कि आप जब से एस्टेब्लिश हुआ 2005 में आप कंपनी बनाए थे और 2005 से 2010 तक का बीच का सफ़र तय किया, तो भारत 2010 में टैक्सेशन लाया। वैसे कायदे वाली बात तो यह है कि अभी 2010 से इस कंपनी को टैक्स चुकाना चाहिए, लेकिन होगा क्या, भारत ने बोला कि जब से आप एस्टेब्लिश हुए हो उसका पिछला टैक्स भी दोगे, तो पिछला टैक्स भी दिया जाएगा, मतलब 2010 से 2005 के बीच का भी टैक्स आप दोगे, तो इसी को हम लोग रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स बोलते हैं। तो इसके अंदर इंप्रूवमेंट किया गया है, सुधार किया गया है।
इसको लेकर पिछले साल काफ़ी बवाल भी मचा था, आपको ध्यान होगा वोडाफोन कंपनीज के लेकर। अब उसके बाद यहाँ पर मेंशन किया भारत ने अपने ड्रोन सेक्टर के मामले में, स्पेस सेक्टर के मामले में काफ़ी सारी चीज़ों को अच्छे से रेगुलेट किया है और इंडियन इकोनॉमी के अंदर इसी चक्कर में एक इंप्रूवमेंट देखने को मिला। एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर ये भी है, क्लाइमेट चेंज को लेकर भारत ने काफ़ी अच्छे तरीके से काम किया है। हमने अभी जो अभी आपको बताओ ग्लासगो के अंदर समिट हुआ था छब्बीसवां, इस समिट के अंदर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ के अंदर में भारत ने अपना टारगेट रखा है कि हम 2070 तक नेट ज़ीरो की तरफ बढ़ेंगे, यानी बिल्कुल भी पॉल्यूशन नहीं करेंगे। तो उसकी तरफ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। अब आगे बढ़ रहे हैं तो इन्हीं चीज़ों की वजह से एक इम्प्रूवमेंट देखने को मिला इस पर्टिकुलर इंडेक्स के अंदर में। तो ये तो हो गया है फैक्टर्स क्या क्या रिस्पॉन्सिबल है जिसकी वजह से भारत ने यहाँ पर आगे ग्रोथ पाई है। बाकी कमजोरी के बारे में बात करें यानी वीकनेस क्या है, तो चैलेंजेस में क्या होता है ना कि इंडिया जो है वो लगातार ट्रेड के मामले में काफ़ी प्रॉब्लम फेस कर रहा है। उसके बाद एनर्जी सिक्योरिटी के मामले में प्रॉब्लम फेस कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे आ, हम लोग पेंडेमिक से काफ़ी जूझ रहे हैं। पेंडेमिक की वजह से हमारी जो जीडीपी है काफ़ी डाउन है, स्किल डेवलपमेंट नहीं है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रॉपर नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं देखने को मिलेगा। तो ये कुछ यहाँ पर वीकनेस देखने को मिल जाती हैं। और स्ट्रेंथ क्या है, तो भारत की जो स्ट्रेंथ है इसमें सबसे पहली चीज़ आती है स्किल्ड वर्कफोर्स। हमारे पास बहुत सारे वर्कफोर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी आपको हमारी जो इकोनॉमी है उसके अंदर काफ़ी सारे चेंजेस, डायनामिक चीज़ें देखने को मिलती हैं। एजुकेशन लेवल थोड़ा सा हाई है काफ़ी सारे लोगों के अंदर में, ओपन और पॉजिटिव एटीट्यूड्स हैं, तो ये भारत की स्ट्रेंथ देखने को मिल जाती है। बाकी हमारे देश में कॉम्पिटिटिवनेस को इम्प्रूव करने के लिए भारत सरकार ने रिसेंटली काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए हैं। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे towards increase manufacturing capacity, manufacturing capacity को बढ़ाया गया आत्मनिर्भर भारत स्कीम के अंदर, मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के अंदर में। तो हम लोग लगातार मैन्युफैक्चरिंग की तरफ इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, तो इसकी वजह से यहाँ पर रैंक इंप्रूव हुआ। बाकी बहुत सारी जो कंपनीज़ हैं उनको पीएलआई स्कीम के अंदर रजिस्टर किया गया, यानी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। उनसे बोला आप दवा के प्रोडक्शन करो, आपको इंसेंटिव मिलेगा, सरकार इंसेंटिव देगी। तो इसकी वजह से भी यहाँ पर भारत की ग्रोथ देखने को मिली है। बाकी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की जब हम लोग चर्चा करते हैं तो इंडिया का जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम है, इन्होंने यहाँ पर मिलकर फाइव जी के ऊपर काम खत्म किया। अब यहाँ पर ये लोग सिक्स जी टेक्नोलॉजी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, तो ये भी एक एडवांसमेंट आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। ये हमारा आर्टिकल होता है खत्म वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स को लेकर। अगला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जीएस पेपर टू हेल्थ से इस आर्टिकल को आप लोग रिलेट कर सकते हो। पोलियो के बारे में चर्चा की जा रही है, क्या है पोलियो हम लोग समझते हैं। हुआ क्या, द हिंदू ने इस आर्टिकल को पब्लिश किया। कोलकाता के अंदर एक सैंपल पाया गया है पोलियो वायरस का, लेकिन शुक्र है कि वो वाइल्ड पोलियो वायरस नहीं है। अब वाइल्ड पोलियो वायरस होता तो यहाँ पर एक कंसर्न बन जाता, क्योंकि इंडिया जो है पोलियो फ्री कंट्री बन चुका था 2013 में, में भी। अभी एग्जैक्ट डेट बताता हूँ मैं आपको। तो क्या हुआ, अगर वाइल्ड पोलियो वायरस का केस निकल कर आता तो कहीं ना कहीं भारत के लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट होती।
प्रॉब्लम क्रिएट क्यों होती है? क्योंकि भारत एक पोलियो फ्री कंट्री है। तो यहाँ पे एक पोलियो वायरस का केस मिला जिसको लेकर चर्चा की जा रही है। मैं आपको समझाता हूँ क्या हुआ इशू। इशू यह है कि ये जो पोलियो वायरस का सैंपल है ये कोलकाता बंगाल से यहाँ पर निकाला गया है। ये उस व्यक्ति से निकला है जिसके अंदर इम्यूनिटी की काफ़ी कमी देखने को मिल जाती है। और अच्छी बात यह है कि देखो ये ह्यूमन से ह्यूमन में ट्रांसफ़र होने वाला पोलियो वायरस नहीं है। अदरवाइज़ वो वायरस होता तो कहीं ना कहीं हमारे लिए एक कंसर्न वाली, एक प्रॉब्लम वाली सिचुएशन बन जाती है। सर अब क्वेश्चन यह है कि पोलियो है क्या? देखो पोलियो यहाँ पर एक डेडली वायरल इन्फेक्शन है, यानी कि इंसान की जान भी ले लेता है। अगर ये बीमारी किसी को अफेक्ट करती है तो डायरेक्टली उसके नर्वस सिस्टम को अटैक करती है, यानी कि उसके ब्रेन को डायरेक्टली अटैक करेगी। जब हम लोग पोलियो वायरस की बात करते हैं तो इसमें अलग अलग स्ट्रेन्स होते हैं। जैसे आपने कोविड में देखा अलग अलग स्ट्रेन निकल कर आए, एक के बाद एक चेंजेस होते चले गए। वैसे ही पोलियो वायरस के अंदर तीन आपको स्ट्रेन देखने को मिलते हैं, टाइप वन, टाइप टू और टाइप थ्री करके। तीनों ही खतरनाक हैं। सिचुएशन कभी-कभी इतनी बदतर हो जाती है कि पोलियो की वजह से ब्रेन का जो नर्वस सिस्टम है वो डैमेज होता है और उसकी वजह से बॉडी के अंदर पैरालिसिस जैसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है या फिर इवन इंसान की जान भी चली जाती है। तो ये तो यहाँ पे आपने पोलियो के बारे में पढ़ा। अब बात करते हैं ये फैलता कैसे है। देखो यहाँ पे पर्सन टू पर्सन ट्रांसमिट होने का एक कारण देखने को ये मिलता है कि मान लो कोई दूषित खाना खा लिया, नहीं गंदा खाना खा लिया, कॉन्टेमिनेटेड फूड खा लिया, उसके बाद यहाँ पर कोई दूषित पानी पी लिया, तो इसकी वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो जो पोलियो वायरस है वो ट्रांसमिट होता हुआ चला जाता है। ठीक है ना, ये जो पोलियो वायरस है किसी खाने के अंदर है, किसी फूड के अंदर, तो इससे यहाँ पे ट्रांसमिट हो जाता है, ये मैंने आपको बताया। बाकी पोलियो वायरस की वजह से सबसे ज़्यादा जो परेशानी होती है वो होती है बच्चों को जिनकी उम्र खासकर पाँच साल से कम है, क्योंकि उनके नर्वस सिस्टम के ऊपर बहुत तेज़ी से अटैक करता है और उसकी वजह से उस बच्चे के अंदर पैरालिसिस वाली सिचुएशन आ जाती है। अब पोलियो वायरस को कैसे ठीक कर सकते हैं? देखो कोई भी प्रॉपर क्यूरेशन इसका नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग इम्यूनाइजेशन के माध्यम से ठीक कर सकते हैं। इसी चक्कर में हम लोग पोलियो की ड्रॉप्स वगैरह पिलाते हैं ताकि यहाँ पर बच्चे के अंदर ये जो पोलियो वाली सिचुएशन है वो कभी डेवलप ही ना हो। देखो ज़्यादातर यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जो पोलियो के सिम्टम्स यानी लक्षण है वो क्या क्या देखने को मिलते हैं। थकान होना, ठीक है, बुखार आ जाना, सर में दर्द होना, टायर्डनेस, पेट में दर्द, हाथ में दर्द, पैर में दर्द, ये सारे यहाँ पर इसके लक्षण निकल कर आते हैं। और पोलियो फैटल हो सकता है, मतलब ये जानलेवा हो सकता है अगर जो आपकी सांस लेने वाली मसल है वो पैरालाइज हो जाए तो। सांस लेने वाली जो मसल है वो पैरालाइज हो जाएगी, ऑब्वियस सी बात है, ब्रीथ कर नहीं पाओगे तो इसकी वजह से भी जान जा सकती है। बाकी पोलियो को टैकल करने के लिए कोई वैक्सीन है तो ओरल पोलियो वैक्सीन आपको देखने को मिलती है। इसको ओरली दिया जाता है, यानी कि आपको ड्रॉप्स पिलाई जाती हैं, खासकर छोटा बच्चा जब यहाँ पर बढ़ रहा होता है धीरे धीरे तब। और दूसरे प्रकार का वैक्सीन है वो है इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन। ये एक एडिशनल डोज यहाँ पर दी जाती है, इंजेक्ट किया जाता है बॉडी के अंदर में।
अगर हम लोग रिसेंटली बात करें तो कौन कौन से देशों में पोलियो उभरता हुआ देखने को मिला, तो 2019 में पोलियो काफ़ी बड़ी तेज़ी से बढ़ा था। कहाँ पे? फिलीपींस के अंदर, Malaysia, Ghana, Myanmar, China, Cameroon, Indonesia और ईरान के अंदर में। उसके साथ में डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर यह भी बताया कि जब आप लोग बात करते हो पोलियो वायरस की तो इन कंट्रीज़ के अंदर प्रॉपरली इम्यूनाइजेशन नहीं था। लेकिन जब हम लोग इंडिया और पोलियो का कनेक्शन देखते हैं तो इंडिया को ऑलरेडी डब्ल्यू एच ओ के थ्रू साल 2014 में पोलियो फ्री सर्टिफिकेशन प्राप्त हो चुका है। मतलब भारत एक पोलियो फ्री कंट्री है, क्योंकि देखो 2011 में एक लास्ट केस, 2011 13 जनवरी को एक लास्ट केस निकल कर आया था वाइल्ड पोलियो वायरस का। वाइल्ड पोलियो वायरस काफ़ी खतरनाक होता है, फैलता भी बहुत तेज़ी से है। तो 2011 के बाद लगातार तीन साल 2012, 13, 14 एक भी केस निकल कर नहीं आए, जीरो केसेस। इस चीज़ को देखते हुए डब्ल्यू एच ओ ने पोलियो फ्री सर्टिफिकेशन भारत को दिया था। क्लियर हो गया। अब इंडिया तो पोलियो फ्री हो गया, लेकिन अभी भी दिक्कत बनी हुई है। दिक्कत यह है, हम लोगों ने एक लंबा सफ़र तय किया, दो लाख से दो लाख पोलियो केसेस एक टाइम पर देखने को मिलते थे, वो यहाँ पर ज़ीरो कर दिया हमने। लेकिन प्रॉब्लम यह है ना कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये दोनों ही हमारे पड़ोसी देश जो कि हमसे बॉर्डर साझा कर रहे हैं, इनके अंदर ये वाइल्ड पोलियो वायरस अभी भी बहुत ज़्यादा मात्रा में, बहुत सारा वाइल्ड पोलियो वायरस इन देशों के अंदर देखने को मिल जाता है। तो ये एक प्रॉब्लमेटिक कंसर्न देखने को मिल जाता है। बाकी पोलियो को ख़त्म करने के लिए कौन कौन से स्टेप्स उठाए गए इसको समझते हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो दुनिया भर में यानी ग्लोबल लेवल पर भी काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए गए हैं। साथ ही साथ इंडिया ने भी कौन से स्टेप्स उठाए वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। जब हम लोग ग्लोबल लेवल की बात करते हैं तो पहला आता है global polio eradication initiative. Eradication मतलब इसको कम करना। इस इनिशिएटिव को 1988 में लॉन्च किया गया था और इसी इनिशिएटिव के माध्यम से करंट टाइम पे क्या है कि 80% दुनिया भर की पॉपुलेशन पोलियो फ्री रीजन में रह रही है। मतलब एक ऐसे सेक्टर, एक ऐसे क्षेत्र में रह रही है वहाँ पे पोलियो का नाम और निशान नहीं है। और इसी पोलियो को देखते हुए वर्ल्ड पोलियो डे को भी ऑब्जर्व किया जाता है। तो ध्यान रखना आने वाले टाइम पर अक्टूबर के महीने में वापस से चर्चा में आएगा। तो हर साल 24 अक्टूबर को वर्ल्ड पोलियो डे को हम लोग ऑब्जर्व करते हैं ताकि इस बीमारी के बारे में एक जागरूकता फैला सकें, लोगों को इसके बारे में बता सकें। तो ये तो हो गई दुनिया भर की बात। अब इंडिया की जब हम लोग बात करते हैं तो इंडिया के अंदर एक प्रोग्राम चलाया गया था, पल्स पोलियो प्रोग्राम। इसको स्टार्ट किया गया था ताकि हम लोग क्या कर सकें, पोलियो की वैक्सीन लोगों को दे सकें, बच्चों को दे सकें और पोलियो को ख़त्म कर सकें। दूसरा यहाँ पर प्रोग्राम चलाया गया इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 2.0, जिसको लेकर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है। तो ये एक नेशन वाइड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है, मतलब पूरे देश भर में इम्यूनाइजेशन करने के लिए, लोगों की इम्यूनिटी को डेवलप करने के लिए इस प्रोग्राम को चलाया गया था। उसके बाद यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम देखने को मिलेगा, इसको 1985 में लॉन्च किया गया। अगेन यहाँ पे हमारा मेजर फोकस ये था कि हम लोग लोगों की हेल्थ को डेवलप कर सकें, इम्यूनिटी को डेवलप कर सकें।
ठीक है ना। तो ये कुछ प्रोग्राम्स इंडिया के थ्रू चलाए गए थे पोलियो को लेकर। आई होप आप लोग को यहाँ पे क्लैरिटी सारी मिल चुकी है। बाकी पोलियो से अपने आप को प्रोटेक्ट करना है तो ध्यान रखना, जो बच्चा है उसको मल्टीपल टाइम्स यहाँ पर ये ड्रॉप्स लेनी होती है। अपने जो हैंड्स वगैरह है उसको रेगुलरली धो, खाना ऐसा खाओ जो कि पूरी तरह से पका हुआ हो, ठीक है, और एक साफ़ सुथरा पानी पियो। तो ये सारे स्टेप्स हैं जिसके माध्यम से हम लोग पोलियो, पोलियो को टैकल कर सकते हैं। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगेन ये भी जीएस पेपर टू हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़बरदस्त है। यहाँ पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं टाइप वन डायबिटीज़ के बारे में। तो आपने पहले डायबिटीज़ के बारे में पढ़ा तो होगा, लेकिन समझा नहीं होगा क्या है, कैसे वर्क करता है। आज हम लोग समझेंगे टाइप वन डायबिटीज़, टाइप टू डायबिटीज़ क्या होती है, पीछे इसका क्या कारण होता है, कैसे लड़ सकते हैं, क्या इसका यहाँ पे ट्रीटमेंट हो सकता है। तो सबसे पहली चीज़ कि हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, Indian Express ने इस आर्टिकल को कवर किया है अट्ठारह जून को। इन्होंने एक्सप्लेन सेक्शन पर समझाया टाइप वन डायबिटीज़ का मैनेजमेंट कैसे किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे टाइप वन डायबिटीज़ क्या होती है। इशू यह है कि जो आईसीएमआर है, that is Indian Council of Medical Research, इन्होंने कुछ गाइडलाइंस जारी करी हैं टाइप वन डायबिटीज़ के लिए कि हम लोग टाइप वन डायबिटीज़ को कैसे डायग्नोज कर सकते हैं, कैसे ट्रीट कर सकते हैं, कैसे इसको मैनेज कर सकते हैं। क्योंकि पहली बार ऐसा देखने को मिला है कि टाइप वन डायबिटीज़ देखो बहुत रेयर होता है, यानी कि देखो एक तो टाइप वन होता है, एक होता है टाइप टू। ज़्यादातर लोगों के अंदर जो डायबिटीज़ वाली सिचुएशन होती है, जो शुगर वाली सिचुएशन होती है, वो होती है टाइप टू वाली। टाइप वन बहुत कमी से देखने को मिलता है, लेकिन ये बच्चों के अंदर पाया जाता है। अब जब बच्चों के अंदर देखने को मिलेगा तो बच्चों के लिए कुछ गाइडलाइंस यहाँ पे जारी करी है आईसीएमआर ने, उसी वजह से आर्टिकल चर्चा में है। अब डायबिटीज़ डायबिटीज़ कर रहे हैं हम लोग, डायबिटीज़ होता क्या है? डायबिटीज़ बेसिकली एक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है जो कि कहाँ पे अकर होती है, मैं आपको समझाता हूँ। That occurs either when the pancreas does not produce enough insulin. देखो यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ, ये आपका बॉडी स्ट्रक्चर हुआ और यहाँ पर आपको ये जो येलो कलर का पोर्शन दिख रहा है यह है पेनक्रियास। पेनक्रियास एक ऐसा ऑर्गन है जो कि आपके एब्डोमेन में स्थित है, जैसा आप लोग देख पा रहे हो। इसका एक इंपॉर्टेंट रोल यह है कि जो भी आप खाना खाते हो उसको वह एनर्जी में बदलने का काम करता है ये पेनक्रियास। इस पेनक्रियास के आपको दो फंक्शंस देखने को मिलते हैं, एक है एक्सोक्राइन फंक्शन और दूसरा है एंडोक्राइन फंक्शन। अब एक्सोक्राइन फंक्शन यहाँ पर क्या करता है, आपके डाइजेशन में खाने को पचाने में मदद करता है। दूसरा यहाँ पर जो एंडोक्राइन फंक्शन है वो क्या करता है, वो आपके बॉडी के अंदर जो शुगर का लेवल है, ब्लड शुगर लेवल है, उसको रेगुलेट करता है, उसको कंट्रोल करता है। तो पेनक्रियास का एक बहुत बड़ा रोल देखने को मिलेगा। अब पेनक्रियास शुगर को कैसे रेगुलेट करता है, वो करता है इंसुलिन के माध्यम से, इंसुलिन को प्रोड्यूस करता है ये। अब देखो इंसुलिन को प्रोड्यूस करता है तो यहाँ पे सिचुएशन ऐसी आती है कि पेनक्रियास मान लो इंसुलिन को प्रोड्यूस करना बंद कर दे तो ये जो इंसुलिन हार्मोन है ये क्या करेगा, ये बेसिकली आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल ही नहीं करेगा। तो एक कंडीशन तो ये हो जाती है। दूसरी कंडीशन क्या होती है कि जो इंसुलिन है वो पर्याप्त मात्रा में प्रोड्यूस नहीं हो पाता, यानी जो पेनक्रियास है वो हमारे इंसुलिन को प्रोड्यूस कर रहा है। अब पेनक्रियास पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन को प्रोड्यूस नहीं कर पाता तो उससे भी यहाँ पे क्या होता है, हमारा जो शुगर लेवल है वो कंट्रोल नहीं हो पाता। तो ये भी यहाँ पर डायबिटीज़ वाली सिचुएशन है। नाउ ये जो टाइप वन वाली डायबिटीज़ है इसको हम लोग जुवेनाइल डायबिटीज़ के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये मोस्टली चौदह से सोलह साल के बच्चों को अफेक्ट करती है। यहाँ पे क्या होता है, जो आपका पेनक्रियाज होता है वो सफिशिएंट इंसुलिन को प्रोड्यूस नहीं कर पाता। और मैंने आपको बताया अगर प्रॉपर इंसुलिन का प्रोडक्शन नहीं होगा तो इससे यहाँ पर शुगर लेवल कंट्रोल नहीं होगा, रेगुलेट नहीं होगा। तो ये यहाँ पे टाइप वन डायबिटीज़ के अंदर सिचुएशन देखने को मिलती है। टाइप वन डायबिटीज़ जो है टाइप टू वाले से कहीं गुना ज़्यादा खतरनाक मानी जाती है। टाइप वन डायबिटीज़ रेयर कितनी है, तो यहाँ पर मान लो आप कह सकते हो दस लाख चिल्ड्रन हैं, कुछ बच्चे हैं जो कि यहाँ पर अफेक्टेड हैं दुनिया भर के अंदर टाइप वन डायबिटीज़ से। तो मतलब दस लाख बच्चे सफ़र कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर मेंशन किया इंडिया के अंदर बेसिकली सबसे ज़्यादा बच्चे हैं, इन दस लाख में से सबसे ज़्यादा बच्चे भारत के अंदर है जो कि टाइप वन डायबिटीज़ से जूझ रहे हैं। उसके बाद मेंशन किया जाता है कि देखो टाइप वन डायबिटीज़ वैसे तो बहुत कमी से देखने को मिलता है, लेकिन फिर भी जितना भी है वो काफ़ी खतरनाक है। तो टाइप वन कैसे होता है समझ लिया आपने, इंसुलिन का प्रॉपर प्रोडक्शन नहीं हो पाया और इंसुलिन का प्रोडक्शन हमारा पेनक्रियास करता है। पेनक्रियास कहाँ पर स्थित है, ऑर्गन क्या है, मैं आपको समझा दिया। अब आती है बात टाइप टू डायबिटीज़ के बारे में। टाइप टू डायबिटीज़ अगेन ये भी आपके इंसुलिन को ही अफेक्ट करती है। तो यहाँ पर क्या होता है, टाइप टू डायबिटीज़ यहाँ पर किसी भी एज के अंदर हो सकती है, मतलब चाइल्डहुड वाले एज में भी हो सकती है, मिडिल एज में भी हो सकती है, या फिर बूढ़े लोगों को भी हो सकती है। ज़्यादातर लोग यहाँ पे टाइप टू डायबिटीज़ से ही अफेक्ट होते हैं। तो ये टाइप टू डायबिटीज़ हो गई। तीसरे प्रकार की होती है जेस्टेशनल डायबिटीज़। ये डायबिटीज प्रेग्नेंट वीमेन के अंदर बनती है। ठीक है, तो जेस्टेशनल डायबिटीज़ यहाँ पर आप कह सकते हो जो वीमेन्स हैं, जो यहाँ पे प्रेगनेंसी के अंदर में, उनके अंदर ये डेवलप होती भी आती है। अब डायबिटीज का इम्पैक्ट क्या पड़ता है, देखो इम्पैक्ट ये है, सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पांच मेन ऑर्गन्स के ऊपर पड़ता है, kidney, heart, blood vessels, nervous system और आईज। इन चीज़ों के ऊपर डायरेक्टली इम्पैक्ट पड़ता है। अब डायबिटीज़ होती कैसे, मतलब क्या कारण है जिसकी वजह से डायबिटीज़ बढ़ जाती है बॉडी के अंदर। सबसे पहली बात, आपके एक अनहेल्दी डाइट लेना, उल्टा सीधा जंक फूड खाना जिससे बॉडी के अंदर शुगर लेवल और ज़्यादा बढ़ जाता है। उसके बाद कोई फिजिकल एक्टिविटी ना करना, यानी खा बराबर रहे हो लेकिन कोई भी यहाँ पर एक्सरसाइज नहीं की जा रही, वो खाना कहाँ पर जाएगा। उसके बाद अल्कोहल का बहुत ज़्यादा यूज़ करना, मोटापा बहुत ज़्यादा होना, टोबैको का यूज़ करना, ऐसी और भी बहुत सारे कारण हैं जिसकी वजह से यहाँ पर ये जो डायबिटीज़ है वो इंसान के अंदर हो जाती है। तो ये सारे फैक्टर्स आपको देखने को मिल जाएंगे रिस्पॉन्सिबल टुवर्ड्स द डायबिटीज़, ठीक है ना, ये आपने क्लियर कर लिया। अब उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि डायबिटीज़ मैंने आपको बता दिया, चलो ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं। डायबिटीज़ टाइप वन टाइप टू क्या होती है ये भी हम लोगों ने समझा।
अब देखो डायबिटीज़ कैसे बढ़ती है आगे, इसके पीछे का ना एक और फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है, वो है जेनेटिक फैक्टर। जब हम लोग स्पेसिफिकली टाइप वन डायबिटीज़ के बारे में चर्चा करते हैं तो ये बच्चों के अंदर कैसे बनती है, तो ऐसा देखने को मिला कुछ बच्चे ऐसे हैं, लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो three percent when the mother has it, यानी थ्री परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनके मदर के अंदर ये डायबिटीज़ पाई गई है, पाँच परसेंट ऐसे हैं जिनके अंदर फादर में है, एट परसेंट ऐसे हैं जिनके भाई बहनों के अंदर में है। तो इस प्रकार से आप लोग देख पाओगे, यानी कि फैमिली से फैमिली के अंदर जेनेटिकली बेसिस पर ये डायबिटीज़ बढ़ती हुई चली जा रही है। अब इसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है? देखो ट्रीटमेंट एक बहुत अच्छी तरीके से हम लोग ट्रीटमेंट कर सकते हैं, लेकिन उसको करने के लिए आपको थोड़ा डिसिप्लिन वे में आगे बढ़ना पड़ेगा, ये यहाँ पर मेंशन किया जाता है। वो डिसिप्लिन वे क्या हो सकता है मैं आप लोग को चलो डिटेल से समझाता हूँ। सबसे पहले चीज़ देखो, अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपको प्रॉपरली उसकी मॉनिटरिंग करनी होगी, प्रॉपर आप उसको देखो कि वो शुगर लेवल कितना ज़्यादा बढ़ रहा है, कितना ज़्यादा कम हो रहा है, कुछ भी है तो यहाँ पे उसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग करो। उसके हिसाब से आपको एक हेल्दी डाइट की तरफ आगे बढ़ना होगा, ठीक है। यानी कि आपको एक अच्छा खाना होगा, खाना खाना होगा जिसमें एक प्रोटीन का अच्छा सोर्स हो, कार्ब्स का अच्छा सोर्स हो और हेल्दी फैट्स का, फैट नहीं हेल्दी फैट, फैट और हेल्दी फैट में काफ़ी फ़र्क होता है। और जो शुगरी ड्रिंक हैं, ठीक है, बहुत सारी कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पी जाती हैं आज के टाइम पर, खासकर जो समर टाइम है यहाँ पे बहुत सारी कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हम लोग पी रहे हैं, वो बहुत ख़तरनाक है, उससे बिल्कुल दूर रहो। तो पहला स्टेप ये है। दूसरा देखो, आपने भले कितना अच्छा खाना खाए हो, उसके बाद भी यहाँ पर आपको एक फ़िज़िकल एक्टिविटी की आवश्यकता पड़ती है। तो कोशिश करो हफ्ते में, ना पूरे हफ्ते, केवल पाँच दिन यहाँ पे कोशिश कर लो कि मैं कुछ ना कुछ फिजिकल एक्टिविटी कर लूँ, ठीक है, थर्टी मिनट्स की वॉक कर लो या कुछ भी कर लो, इससे यहाँ पर लाइफस्टाइल थोड़ा हेल्दी हो जाएगा। बाकी यहाँ पे ब्लड शुगर लेवल को मॉनिटर करते रहो, उसके बाद भी यहाँ पर चेंजेस नहीं आते हैं तो आप लोग मेडिकेशन भी ले सकते हो, कुछ दवाइयाँ ले सकते हो, वो यहाँ पे प्रॉपरली वर्क करेंगी और इसी के माध्यम से प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगी। बाकी अल्कोहल का यूज़, स्मोकिंग का यूज़, ये सब आपको यहाँ पे ख़त्म करना होगा और एक प्रॉपर स्लीप भी लेनी होगी, वो यहाँ पर काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। बाकी डायबिटीज़ को टैकल करने के लिए काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स चलाए गए हैं, जैसे national programme for prevention and control of cancer, diabetes, cardiovascular disease and stroke करके आपको ये देखने को मिलेगा। तो ये जो प्रोग्राम है इसको लॉन्च किया गया था भारत के थ्रू 2010 में, ताकि हम लोग क्या कर सकें इन सारी प्रॉब्लम्स को, diabetes, cardiovascular disease, cardiovascular disease का मतलब है हार्ट से संबंधित बीमारियां, उसको हम लोग कम कर सकें, कैंसर को हम लोग कम कर सकें। और डायबिटीज़ को ही देखते देखते वर्ल्ड डायबिटीज़ डे हर साल हम लोग चौदह नवंबर को ऑब्जर्व करते हैं, ध्यान रखना, तो नवंबर में ये वापस से चर्चा में आएगा, ठीक है। आगे आते हैं, तो ये सारी बात हो गई डायबिटीज़ को लेकर। आई होप आप लोगों ने बहुत अच्छे से ये सारी जानकारियाँ ले ली हैं और सब कुछ बहुत अच्छे से क्लियर हो चुका है। नाउ इसी के साथ हम लोग अपने वीडियो को समाप्त करते हैं, लेकिन एक कष्ट कर देना, वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको दबा देना। आपने अगर बहुत कुछ सीखा है तो प्रॉपर नोट्स बना सकते हो तो बना लेना, अदरवाइज़ क्या सोल्यूशन हो सकता है इसका मैंने आपको बता दिया। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।